हाई गाईज वेलकुम बेक तु माई चानल मेरा नम प्रीक के वाली हो कैसे वाप सभी आज मैं आप लोगों को लंबे फेज के लिए लॉंग सेज के लिए बिड़ोल से बताने वाली हूं पापो गया करने हैं साइट पर्टिशन करने हैं जाते मैंने किया हुआ है पूदा युद्ट फोड़ा से ख्रेल का शेक्शन देंना है इस तरीके से तृके और लगाने को रबर बैंड आप कि इति भी कलरबर बैंड लें अनले या पे पिंक लिया हो तो छोट्टु छोट्टु सा जाच्छ देंगी और इस तरीके से रबर बैंम लगाएंगे एंद निच्चे की तर से हेर को निकार देंगे और टाइट कर देंगे, पर सेटिनिंग ब्यार लेंगे, और सिफ से एक बढ़न लेंगे, और किस से लगा देंगे, आपके, आपकी क्लियर दिख रहा हूं, और तेज से एक बढ़न करेंगे इस तरीकिते, और दबर बैंड को पलेट के लिकार देंगे, और तेज से दबर बैंड लगा देंगे, इस से एक बढ़न करेंगे, और दबर बैंड को स्निचे तूपर की तो खीच देंगे, और ताइप करेंगे, वाँ, और यह तो हो गया, एक प्रिक्शन, आप चाहते हो तो इसके एक बढ़न करेंगे, क्राउं मेरिये तक इस तरीके से बना लेंगे, और रिचे की दबर निकाल देंगे, और टाइट तर देंगे, वाँ, तो इस तरीके से आपका, एक लेयर कंप्लीट हुआ, आप चाहो तो ऐते ही छोड़ सकते हो, और लोंग फेस के लिए बैस चाहे गई है यह यह तो फोड़ा सा और ज्यादा इसको खुफरत दिखाने के लिए, यहां से 3 पाट्स पर डिवाइड चलोगे यह आपको, इस तर पर फोड़ा से नीचे से यह आपको, एड़ करते जाएंगे, उपर से लिए अड़ करने हैं, तो उपर से लिए अड़ कर लेजे, लंबे पेस पेक साइड से यह ताइट लेहें, तोरी ज्यादा अच्छे लगते हैं, इतना गम्यों से खारता सा ही आपको खीषते जाएंगे, अपर डाइसें से अपे लेहेंगे, दैन गॉभी टेक से फिकर करेंगे, बॉभी टेक लगते हैं, तो बगाते हैं इसकरी के लिए, कि आपको रेया है, जो आपकी टेक्स हैं, वो अंदर फिकर होगे, और उपर से एक साइड में लखेगा इन डेस्ट आपका हैस्टाइल जो है वह कम्प्रीट हो गया है खुले बालों में छोटे बालों में लॉंग फेस के लिए बेस्ट हैस्टाइल है और रुपके आपको पसंद आये हो वीडियो ची लगे तो लाइक तरह करते हैं और सब्सक